दोस्तो बॉलिवुड के सुल्तान सल्मान खान की फिल्म किसी का वाई किसी की जान को वाक्स ओफसर रिलीज हुए 50 दिन पूरे हो चुके और 51 दिन ये सिनेमा गरों में चल रही है तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं इस फिल्म में 50 दिनों में इंडिन वाक्स ओफसर और बल्लबाड वाक्स ओफसर कितने करोड का कलेक्टिन कर सकती है तो वीडियो में सुरू से लेके एंड तक बने रही है अगर आप बॉलिवुड के सुल्तान सल्मान खान को एक बैतरीन अभी देता मानते हैं और इनकी फिल्में देगना पसंद करते हैं सो करोड के मोटी बजट से बनने वाली ये फिल्म एक एक्सरन एंड फैमिली ड्रामा फिल्म में जिसे डारेक्ट किया फरास सामजी ने जिसमें हमें देखने को मिले सल्मान खान, पूजा एगडे, बैंक्रेट दगुबती और जगवती बाबू और सल्मान खान की इस मूवी को लेकर ओडिन्स के बीच पहले से काफिदा हाइप और क्रेज बना हुआ था कि कोई सल्मान खान की फिल्म एद के मौके पर 3-4 साल के बाद रिलिज हो रही थी और ये मूवी जैसे ही वाक्स ओफिस रिलिज होई तो ओडिन्स की तरफ से इस फिल्म को वरपूर प्यार मिला जिसके चलते ही है मूवी वाक्स ओफिस ताबर तोड कमाई करने लगी और इसी के साथ इस फिल्म ने 49 दिन Indian Walks ofezsevr कमाए 4 लाग रुपे और 50 दिन कमाए 5 लाग रुपे इसी के साथ इस फिल्म का 50 दिनों का Indian Walks ofezsevr कलेक्षन 112 करोड 2 लाग का हो चुका था वही बात करें Worldwide Walks ofezsevr कलेक्षन की तो इस फिल्म का सुरुवाती 50 दिनों का Worldwide Walks Swabs Collection 186 करोड 40 माध का हो चुका था अब बात कर लेते हैं इस फिल्म के 51 पे दिन यानि आज की तो ये फिल्म 51 पे दिन इंदिन Walks Swabs पर 7 लाग का कलेक्शन कर सकती है इसी के साथ इस फिल्म का 51 दिनों का इंडियन बॉक्स ओफिस पर कलेक्शन 112 करोड 9 लाग का देखने को मिल सकता है वहीं बात करने वल्डवाट वाक्स ओफिस कलेक्शन की तो इस फिल्म का 51 दिनों का वल्डवाट वाक्स ओफिस कलेक्शन 186.50 लाक्ष देखने को मिल सकता है तो दोस्तों अगर आप Bollywood के सुल्तान सल्मान खान की फिल्म किसी का वाई किसी की जान को देख चुके हैं तो हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा आपको इस फिल्म कैसी लगी